नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel RK Yojana पर। Pension से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, Latest News आप सभी Pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। Pension धारकों के लिए एक बुरी खबर है। जी हां, 3000 रुपये से लगाकर 8000 रुपये तक की जो Pension राशि है वह लाभार्थियों की रुक गई है। बैंक खाते में ये Pension राशि अब ट्रांसफर नहीं की जाएगी, क्योंकि ऐसे किसी पेंशनर्स को नहीं दी जाएगी Pension. अब यहां पर आप देख रहे हैं पेमेंट फेल लिखा आ रहा है। लाखों ऐसे Pension धारक हैं जिनके बैंक खाते में इस बार Pension राशि को ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। यदि आपको जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की Pension राशि नहीं मिली तो आपको अप्रैल, मई और जून महीने की Pension राशि नहीं मिल पाएगी। आपके बैंक खाते में ये Pension राशि को ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। और कुछ ऐसे Pension धारक भी हैं जिनके अभी भी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की Pension राशि रुक रही है। आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों लाभार्थियों के बैंक खाते में Pension नहीं पहुंच पा रही, सभी जानकारी प्रूफ के साथ डिटेल वाइज में हम आपको बताने जा रहे हैं। इसका क्या समाधान है वह समाधान भी आपको बताया जाएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। मार्च 2024 में दो बड़े त्योहार हैं, Mahashivratri का और होली का। सरकार भी चाहती है कि जो Pension धारक है अपना त्योहार अच्छे से मना सके, क्योंकि लाखों ऐसे Pension धारक हैं जो केवल और केवल अपनी Pension पर निर्भर है, अपनी Pension पर ही आधारित है, उनका और कोई अन्य इनकम सोर्स नहीं है। इसलिए सरकार ने फरवरी 2024 से ही लाभार्थियों के बैंक खातों में Pension का पैसा ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया था। हजारों, कई हजार ऐसे Pension धारक भी हैं जिनको फरवरी महीने में Pension राशि दे दी गई थी। सबसे पहले विधवा महिलाओं के और तलाकशुदा महिलाओं के बैंक खाते में सरकार ने Pension का पैसा ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहाँ पर सरकार जो Pension अब वर्तमान समय में ट्रांसफर कर रही है वह जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की है, 3000 रुपये। 3-3 हजार रुपये सरकार 3 महीने के अंतराल पर लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है। इसी बीच दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा में से एक ऐसे Pension धारक है, इन Pension धारकों में से कुष्ठ अवस्था Pension धारक जिनको प्रति महीना 3000 रुपये Pension राशि सरकार सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है। और जो बाकी हैं जैसे कि तलाकशुदा, विधवा महिला, वृद्धावस्था, जो ये Pension धारक है, इन सभी Pension धारकों को 1000 रुपये प्रति महीना सरकार Pension देती है। 3 महीने के अंतराल पर इन लाभार्थियों के बैंक खाते में Pension का पैसा भेजा जाता है। तो टोटल हो जाते हैं 3000 रुपये 3 महीने के अंतराल पर, जो कि तलाकशुदा महिलाओं को, विधवा महिलाओं को और वृद्धावस्था Pension धारकों को सरकार दे रही है। कई हजार ऐसे Pension धारक हैं जिनकी अभी भी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की Pension राशि रुकी हुई है। बैंक खाते में ये Pension राशि ट्रांसफर नहीं की गई। Pension रुकने के बहुत से कारण हैं जिसकी वजह से लाभार्थियों को Pension का लाभ नहीं मिल पाता, जैसे कि Pension का eKYC है और Pension का बैंक KYC है। देखिए ध्यान से समझिए हम क्या कह रहे हैं। Pension का तो eKYC है और बैंक का KYC है। तीसरा है आधार सीडिंग का कार्य। आधार सीडिंग बोलिए या NPCI mapping बोलिए, बात एक ही है। इसके बाद यदि बहुत से ऐसे Pension धारक भी हैं जिनके ये कार्य कंप्लीट है लेकिन फिर भी बैंक खाते में Pension राशि नहीं पहुंच रही है और Pension धारक सोचते हैं कि हमने कार्य कर लिए लेकिन फिर भी Pension राशि नहीं आ रही। और देखिए, मान लीजिए यदि किसी Pension धारक के आधार कार्ड में नाम में, जन्म तिथि में या गलतियां है, गलती होने के बावजूद, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म जो होता है Pension का, जब आपने आवेदन किया था और वहां से ही आपको Pension मिलना प्रारंभ नहीं हुई क्योंकि कहीं ना कहीं गलतियां है। अब देखिए, जिनको पहले Pension मिल रही थी लेकिन बीच में बंद हो गई, तो इसका कारण आपकी Pension का eKYC भी हो सकता है, बैंक KYC हो सकता है, NPCI mapping हो सकता है। लेकिन गलतियां देखिए ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए आपके फॉर्म में आपके नाम में स्पेलिंग्स में मात्रा में कोई गलतियां है, आधार कार्ड में नाम अलग हो गया, एप्लीकेशन फॉर्म में नाम अलग हो गया और आपने कर दिया Pension का eKYC। अब देखिए, जब आप Pension का eKYC करेंगे तो जो आधार कार्ड की डिटेल है वह आपके इस फॉर्म में अपडेट हो जाएगी। अपडेट हो गई, लेकिन eKYC आपका कंप्लीट हो गया लेकिन नाम चेंज नहीं हुआ, तो ऐसी स्थिति में यहां पर यह कार्य आपका गलत हो जाता है।
ध्यान रखना है, आपके Pension एप्लीकेशन फॉर्म में भी आपकी जन्मतिथि सही होनी चाहिए, नाम सही होना चाहिए, एड्रेस सही होना चाहिए। और जिसका Pension धारक का 10 वर्ष से अधिक का समय हो चुका है, आधार कार्ड को अपडेट नहीं कराया, तो सबसे पहले आपको आधार कार्ड को अपडेट कराना है, उसके बाद ही eKYC करानी है Pension की, उसके बाद ही NPCI mapping कराना है, बैंक KYC तभी कराना है, तभी आप अपनी रुकी हुई Pension प्राप्त कर पाएंगे। और जिस किसी आवेदन फॉर्म में गलतियां हैं तो अपने जिला समाज कल्याण अधिकारियों से जाकर संपर्क करें। उसके बाद डॉक्यूमेंट है इसमें, यानी कि जो जिससे आप Pension ठीक करा सकते हैं जिला समाज कल्याण में जाकर, आधार कार्ड है पहला, दूसरा है बैंक की स्टेटमेंट 3 महीने के 6 महीने की आप निकलवा लीजिएगा, आपको बैंक की तरफ से स्टेटमेंट आपके खाते की दे दी जाएगी। आधार कार्ड, बैंक की पासबुक और बैंक स्टेटमेंट, ये डॉक्यूमेंट लेकर जाइए। 15 से 20 दिन का समय इसमें लग सकता है, 1 महीने भी लग सकता है। और कुछ दिनों के बाद जैसे कार्य आपके ठीक हो जाएंगे, Pension फार्म ठीक हो जाएगा, दोबारा से आपको Pension का लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा। अब देखिए, ये तो हमने आपको जानकारी दे दी है, अब इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखा देते हैं कि किस वजह से लाभार्थियों की Pension रुक गई है और भविष्य में किन्हें Pension नहीं मिल पाएगी। देखिए साथियों, यहाँ पर आप एक Pension धारक का स्क्रीनशॉट देख रहे हैं। चाहे आप Divyang Pension लाभ ले रहे हो, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, तलाकशुदा, सभी Pension धारक इसको डिटेल को ध्यान से समझिए और देखिए। यहाँ पर सबसे पहले Pension धारक का एप्लीकेशन आईडी या आप कह सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। यहाँ पर Pension धारक का नाम होता है, यहाँ पर बेनिफिशरी कोड, यहाँ पर एजेंसी कोड और यहाँ पर स्कीम कोड, यहाँ पर यानी कि पर्पज नेम। अब देखिए यहाँ पर आधार नंबर इनका ये है, अकाउंट नंबर इनका ये है, बैंक नेम यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया क्योंकि सरकार, जैसे हमने आपको कहा था कि NPCI यानी कि आधार सीडिंग जिसका कंप्लीट है, आधार सीडिंग कंप्लीट हो गया है, तो यहाँ पर उनको Pension का पैसा दिया जा रहा है। कुछ Pension स्कीम ऐसी है जो अकाउंट बेस्ड पेमेंट कर रही है, कुछ Pension स्कीम ऐसी है जो आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है। जिनको आधार बेस्ड पेमेंट हो रहा है उनकी अकाउंट नंबर की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए लिखा हुआ है अमाउंट 8,000 रुपये, रिक्वेस्ट डेट की गई 16 जनवरी 2024 को, वैलिडेशन स्टेटस हुआ 16 जनवरी 2024 में, fund status approved by agency 19 जनवरी 2024 को हो गया। उसके बाद यहाँ पर प्रक्रिया की गई, यहाँ पर देखिए फाइल स्टेटस रिसीव 31 जनवरी 2024। अब देखिए यहाँ पर बैंक ट्रांजैक्शन नंबर ये है, यानी कि तारीख 31/1 यानी कि 31 जनवरी 2024। अब देखिए क्रेडिट डेट जो फेलियर, देखिएगा क्रेडिट डेट फेलियर कब हुआ था फेलियर, 31 जनवरी 2024 को। अब यहां पर करंट स्टेटस देखिए पेमेंट फेल्ड, अब यहाँ पर ऐसे किसी Pension धारक को Pension राशि प्राप्त नहीं होगी, चाहे आपकी 8,000 रुपये Pension राशि हो, 6,000 रुपये हो या फिर 3,000 रुपये हो, आपके बैंक खाते में Pension राशि प्राप्त नहीं आपको हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी, तो चलिए वह भी हम यहाँ पर आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए साथियों यहाँ पर लिखा हुआ है bank reason DESC for failure. अब यहाँ पर क्या है इसका, Aadhaar number deseeded from NPCI mapper by bank customer to contact his her bank. तो इसका हम आपको अर्थ बता देते हैं। बैंक द्वारा NPCI mapper से आधार नंबर डीसीडेड किया गया है। अब इसको ठीक कराने के लिए आपको अपने बैंक में जाना है और वहां से अधिकारियों से संपर्क करना है। आप अपने बैंक में जाकर वहां पर इस डीसीडेड को एक्टिव करा सकते हैं। जहां आपका डीसीडेड हुआ है बैंक तरफ से इसमें किया गया है, जैसे हमने आपको बताया। तो यहां पर ऐसी स्थिति में आपको अपनी ब्रांच में जाना है जिस बैंक में आपका बैंक खाता है, और वहां से आपको इसको डीसीडेड यानी कि डीएक्टिवेट समझ लीजिए, डीसीडेड बोल दीजिए, तो इसको आपको एक्टिव कराना है। एक्टिव जैसे हो जाएगा तो ये कार्य होना प्रारंभ हो जाएगा। जिस भी किसी यहाँ पर इस प्रकार से गलती हो रही है, NPCI जो मैपिंग है वह डीसीडेड हो गया है, आधार नंबर डीसीडेड लिखा हुआ है ना, Aadhaar number deseeded from NPCI mapper by bank customer his her. Bank द्वारा NPCI mapper से आधार नंबर डीसीडेड कर दिया गया है। तो जिसका भी इस प्रकार से लिखा आ रहा है इंग्लिश में, तो उनको अपने बैंक से संपर्क करना है, अन्यथा कभी भी वे Pension राशि को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। अब देखिए सरकार द्वारा अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की जो Pension राशि थी वह नवंबर के लास्ट वीक से लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया था। अब यहाँ पर जिसको Pension नहीं मिली, बहुत से कारण है जैसे मैंने आपको बताया, तो इन Pension धारक का जो NPCI Mapping है उसको डीसीडेड कर दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने बैंक से संपर्क करना है। Pension नहीं मिलने के बहुत से कारण हैं। जब तक आपके ये सभी कार्य कंप्लीट नहीं होंगे, आपके बैंक खाते में किसी भी महीने की Pension राशि को ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। अब देखिए इन गलतियों की वजह से इन Pension धारक की 8,000 रुपये Pension राशि को रोक लिया गया है। बैंक खाते में Pension राशि को ट्रांसफर जब तक नहीं किया जाएगा, जब तक इन Pension धारक का ये कार्य कंप्लीट नहीं होगा, तब तक ऐसे ही ये यहाँ पर फेलियर बार बार दिखाता रहेगा। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। देखिए यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस समय उत्तर प्रदेश सरकार यहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की Pension राशि को ट्रांसफर कर रही है 3-3 हज़ार रुपये। आज की यह जानकारी सभी उत्तर प्रदेश Pension धारकों के लिए थी। और जो ये आप स्टेटस देख रहे हैं, एक Pension धारक का, ये उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, उनकी Pension अब अटक चुकी है इस गलती की वजह से। जब तक ये ठीक नहीं होगी इनको Pension लाभ नहीं मिल पाएगा। देखिए, आप किसी भी राज्य के Pension धारक हो, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, किसी भी राज्य के मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन ये करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूले। और यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।